मैं हूँ नफीसा खान और आप सुन रहे हैं FilmiBeat. Mumbai के JJ Hospital की रिपोर्ट में ये कंफर्म हुआ है कि Pratyusha Banerjee pregnant थीं। डॉक्टरों का मानना है कि 24 साल की इस एक्ट्रेस ने 1 अप्रैल को Suicide करने से एक दिन पहले abortion कराया था। आपको बता दें कि प्रत्यूषा की मौत के बाद ये दावा किया गया था कि वो Pregnant थीं। JJ Hospital में प्रत्यूषा के uterus के tissues का histopathological examination किया गया था, उसी के बाद ये खुलासा हुआ है। इस रिपोर्ट में ये खुलासा किया गया है कि वो कुछ दिनों पहले या फिर महीने भर पहले Pregnant हुई थीं। Uterus में सेकेंडरी इन्फेक्शन और इंजरी मिली है जो मिसकैरेज या abortion से होती है। Doctors का कहना है ऐसी इंजरी तभी होती है जब abortion कराया गया हो, यानी Doctors की माने तो प्रत्यूषा ने Suicide से पहले abortion करा लिया था। एक्सपर्ट का कहना है कि इस अजन्मे बच्चे का पिता कौन था ये साबित करने में पुलिस को काफी मशक्कत होगी। साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि क्योंकि कोई टिश्यू मौजूद नहीं है इसलिए डीएनए टेस्ट करना काफी चैलेंजिंग होगा। आपको बता दें कि प्रत्यूषा अपने बॉयफ्रेंड Rahul Raj Singh के साथ लंबे वक्त से रिलेशनशिप में थी। दोनों उसी फ्लैट में एक साथ रहते थे जहां प्रत्यूषा की लाश पंखे से लटकी हुई मिली थी। इस पूरे केस में राहुल राज पर उन्हें खुदकुशी के लिए उकसाने का इल्जाम है। हालांकि राहुल खुद को बेकसूर बता रहे हैं। तो ये थी खबर Pratyusha Banerjee से जुड़ी हुई। इसी खबर के साथ FilmiBeat में बस इतना ही।